Hello everyone, welcome to Vats Education. हमने अपने लास्ट वाले लेक्चर में बोहर मैग्नेटन के बारे में अंडरस्टैंड किया था। आज हम डिस्कस करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स के बारे में जो Magnetism में यूज्ड होंगी। सबसे पहली है intensity of magnetisation. इसे हम आई से डिनोट करते हैं। देखो, ये आप लोगों के लिए नया टॉपिक है, नई नई टर्म्स इसमें यूज होंगी, तो आप अच्छे से स्टेप बाय स्टेप अंडरस्टैंड करते रहें, क्योंकि जितनी भी चीज़ें हैं वो एक दूसरे के साथ इंटरलिंक्ड हैं, एक दूसरे पे डिपेंड करती हैं। ठीक है, अब देखो intensity of magnetisation. देखो, हमने अपने लास्ट वाले लेक्चर में बात की थी, जब कोई इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करता है एक ऑर्बिट में न्यूक्लियस के अराउंड, तो वो एक करंट लूप की तरह बिहेव करता है। ठीक है, because वो इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है और जब भी इलेक्ट्रॉन मूव करता है, चार्ज मूव कर रहा है, तो करंट प्रोड्यूस करता है। तो हमने कहा कि वो एक करंट लूप की तरह बिहेव करेगा। अब करंट लूप है तो करंट लूप क्या प्रोड्यूस करता है? मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करता है। क्लियर है? अब हमने उसमें कहा था उसमें साउथ पोल और नॉर्थ पोल बनते हैं जब करंट की डायरेक्शन क्लॉकवाइज होती है, एंटी क्लॉकवाइज होती है, है ना। आप उसको अंडरस्टैंड करने के लिए अच्छे से एक बार लास्ट वाला वीडियो अच्छे से देख लें। तो अब वो क्या कर रहा है, वहां पे साउथ पोल और नॉर्थ पोल भी उसमें बन रहे हैं, तो वो क्या प्रोड्यूस कर रहा था, जो रिवॉल्विंग इलेक्ट्रॉन था वो प्रोड्यूस कर रहा है मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट। उसकी अपनी एक डायपोल मोमेंट भी होगी। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, अब हम किसी एक इलेक्ट्रॉन की बात नहीं कर रहे हैं, हम एटम्स की बात करते हैं। मान लो आपके पास कोई एलिमेंट है जिसमें बहुत सारे एटम्स हैं, बहुत सारे एटम्स होते हैं। ठीक है, अब वो जो एटम्स हैं वो सब क्या प्रोड्यूस करेंगे, उनकी अपनी अपनी क्या होगी, डायपोल मोमेंट होगी। ठीक है, तो अब हम एटॉमिक डायपोल मोमेंट की बात करेंगे, एटम्स की बात करेंगे। तो देखो, मान लो आपने कोई यहाँ पे मटेरियल है, ये वाला आपने प्लेस किया हुआ है, ठीक है, इसमें बहुत सारे एटम्स होंगे और सबकी क्या होगी, एटॉमिक डायपोल मोमेंट होगी अपनी अपनी। ठीक है, अब वो जो एटम्स हैं वो रेंडमली मूव कर रहे हैं, कोई इस डायरेक्शन में है, कोई किसी डायरेक्शन में है। ठीक है, उनकी जो डायपोल मोमेंट है वो एक डायरेक्शन में नहीं है, ठीक है, अलग अलग डायरेक्शन में होंगे वो। क्लियर है आपको ये वाली बात? ओके, अब हम उस मटेरियल को अगर हम किसी एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड के अंदर प्लेस करते हैं, यहां से क्या हमने अप्लाई कर दी, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड, ये एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है, ठीक है, उसके अंदर हमने उस मटेरियल को प्लेस कर दिया, तो देखो फिर क्या होगा, ध्यान से समझना है आपने। अब तब क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड अब उसके ऊपर लग रही है, तो ये जो डायपोल्स हैं, ठीक है, अब ये डायपोल्स पे क्या लगेगा मैग्नेटिक फील्ड की वजह से, टॉर्क।
पढ़ा है हमने पहले, ठीक है। अब वो टॉर्क क्या करता है, देखो टॉर्क जो भी आपके पास मैग्नेटिक फील्ड है, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड, वो उस डायपोल को किस डायरेक्शन में अलाइन करने की कोशिश करती है, अपनी डायरेक्शन में। मान लो मैग्नेटिक फील्ड इस डायरेक्शन में लग रही है, ठीक है, तो ये जो भी डायपोल्स हैं इन पे टॉर्क लगेगा, किस डायरेक्शन पे लगेगा, जिस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड है। मान लो इस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड है, तो ये जो भी डायपोल्स हैं वो किस डायरेक्शन में अलाइन होने की कोशिश करेंगे due to torque, external magnetic field की डायरेक्शन की तरफ, ठीक है। तो ये इस, इस तरह से अलाइन हो जाते हैं एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन की तरफ। पर सारे के सारे एटम्स तो नहीं होंगे, कुछ कुछ होंगे और कुछ कुछ कैसे हो जाएँगे, थोड़े से टिल्टेड रहेंगे इस, इस तरह से। पर काफी हद तक क्योंकि बहुत सारे एटम्स हैं वो किस तरह से हो जाएँगे अलाइन, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में। और फिर वो फैक्टर पे डिपेंड करेगा आप कितनी एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई कर रहे हो। जितनी ज्यादा एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई करोगे उतनी ही ज्यादा जो एटॉमिक डायपोल मोमेंट्स हैं वो एक डायरेक्शन में अलाइन होंगे, कितनी स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड लग रही है, ठीक है, वो बात की बात है। बट अभी क्या है, हम क्या कह रहे हैं कि एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड जब हमने अप्लाई करी, उस मटेरियल को उसमें प्लेस किया, तो जो भी डायपोल मोमेंट्स हैं वो किस डायरेक्शन में अलाइन होने शुरू हो जाएँगे, मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन में, because उन पर टॉर्क लग रहा है। क्लियर है आपको ये चीज? ओके, यही हमने राइट डाउन किया। देखो यहाँ पे, When a magnetic material is placed in a magnetizing field, it gets magnetized. जैसे हमने इसको एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रखा तो ये मैग्नेटाइज्ड होना स्टार्ट हो गया, ठीक है। The magnetic moment developed per unit volume of a material when placed in a magnetizing field is called intensity of magnetization. देखो अब intensity of magnetisation आई क्या है, कितनी मैग्नेटिक मूवमेंट्स जो हैं, कितनी मैग्नेटिक मूवमेंट्स डेवलप हो रही हैं किसी पर्टिकुलर वॉल्यूम में। मान लो आपने ये वॉल्यूम कंसीडर कर लिया, इसमें कितनी मैग्नेटिक मूवमेंट जो है वो अलाइन हो रही है एक डायरेक्शन में डिवाइडेड बाय वॉल्यूम, ये वाली चीज, इसे हम बोलते हैं intensity of magnetisation. क्लियर है आपको ये वाली चीज? ठीक है, I equal to M divided by V. M क्या है आपके पास, मैग्नेटिक मूवमेंट्स उस पर्टिकुलर वॉल्यूम में, वो डिवाइडेड बाय वॉल्यूम। ये हो गया आपके पास intensity of magnetisation. देखो बहुत सारी बुक्स में intensity of magnetisation को एम से डिनोट भी किया हुआ है, कैपिटल एम से। हमने आई से कर लिया क्योंकि हम पहले कैपिटल एम को क्या डिनोट कर चुके हैं, डायपोल मोमेंट, इसलिए हमने आई से डिनोट किया। क्लियर है, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। ओके, अब देखो नेक्स्ट वाला जो है वो क्या है आपके पास, magnetising field intensity.
इसे हम डिनोट करते हैं एच से, मैग्नेटाइजिंग फील्ड इंटेंसिटी। ये क्या है देखो, the ability of magnetising field to magnetise a material medium is expressed by vector H called magnetising field intensity. Magnetising field intensity क्या हो गई, कितनी एबिलिटी है उस एक्सटर्नल जो आपने मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई की हुई है उसकी कितनी एबिलिटी है टू मैग्नेटाइज ए मटेरियल, कि वो इस मटेरियल को मैग्नेटाइज कर सके, उसमें कितनी एबिलिटी है वो। मीन्स जो आपके पास एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है उसे हम कहते हैं मैग्नेटाइजिंग फील्ड इंटेंसिटी, मतलब उसकी कितनी एबिलिटी है। तो एक्सटर्नल वाली कौन सी हुई, एच, उसे हमने नाम दिया मैग्नेटाइजिंग फील्ड इंटेंसिटी। बहुत बच्चे कंफ्यूज रहते हैं इसमें, ये जो हम बाहर से अप्लाई कर रहे हैं, जो ये वाली एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है, ठीक है, इसे हम कहते हैं मैग्नेटाइजिंग फील्ड इंटेंसिटी। और intensity of magnetisation क्या होती है, आई, जितना जो अंदर मटेरियल के अंदर जो कितने मैग्नेटिक मोमेंट्स हैं पर यूनिट वॉल्यूम। क्लियर हो गया आपको? ओके, अब देखो एक बात यहां से हमें क्लियर भी हो रही है, अगर जितनी ज्यादा स्ट्रॉन्ग मैग्नेटाइजिंग फील्ड इंटेंसिटी होगी, मींस एच जो एक्सटर्नल वाली फील्ड है, उतनी ही ज्यादा आई की वैल्यू भी होगी, ठीक है, क्योंकि जितनी ज्यादा स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड हम अप्लाई करेंगे तो फिर क्या होगा, उतने ही ज्यादा जो डायपोल मोमेंट्स हैं वो एक डायरेक्शन में अलाइन होंगे, मींस आई की वैल्यू भी क्या होगी, इंक्रीज होगी। ये बात आपको क्लियर है? ओके, ये दोनों चीजें आपको क्लियर हो गई। अब देखो, net magnetic field inside matter is due to two factors. अब नेट मैग्नेटिक फील्ड जो प्रोड्यूस हो रही है वो दो फैक्टर्स पे डिपेंड कर रही है। जब भी हमने किसी मटेरियल को मैग्नेटिक फील्ड में प्रोड्यूस, अ, प्लेस किया, number one internal factor I. अब देखो इंटरनल फैक्टर कौन सा है, ये वाला, ये इंटरनल फैक्टर हुआ, ठीक है। कितनी डायपोल मूवमेंट्स जो एक डायरेक्शन में है पर, अ, per unit volume, internal factor I पे और एक्सटर्नल फैक्टर एच पे, जो आप बाहर से एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई कर रहे हो, ठीक है। तो जो बी नेट है मींस जो भी आपके पास आपने जो मटेरियल यूज किया है, जो मीडियम की जो मैग्नेटिक फील्ड है वो दो फैक्टर पे डिपेंड कर रही है। B net is directly proportional to H पे भी डिपेंड कर रही है प्लस आई पे, मतलब जितनी आपकी एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है और जितनी आपकी intensity of magnetisation है, एच प्लस आई पे डिपेंड करेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है यहाँ पे, ठीक है। अब बी नेट इक्वल टू जो है प्रोपोर्शनलिटी साइन हम हटाएंगे और यहाँ पे इंट्रोड्यूस होता है mu naught H plus I, और म्यू नॉट को हम कहते हैं परमिएबिलिटी ऑफ फ्री स्पेस, ठीक है। और म्यू नॉट की वैल्यू क्या होती है, देखो हमने पहले भी पढ़ा है, म्यू नॉट अपॉन फोर पाई की वैल्यू किस, किसके बराबर होती है, ten raise to power minus seven. अगर म्यू नॉट की वैल्यू की बात करनी है तो वो किसके बराबर हो जाएगी, four pi into ten raise to power minus seven. Clear है? ये वाला रिलेशन आपको याद रखना है। बुक्स में इस तरह से भी राइट डाउन किया हुआ है, आप राइट डाउन कर सकते हो, एच इक्वल टू यहां से B upon mu naught minus I.
आप ऐसे भी ऐसे भी लिख सकते हो, ऐसे भी राइट डाउन कर सकते हो इसको। क्लियर? ये रिलेशन आपको याद रखना है। B net B net equal to आ गया mu naught H plus I के बराबर। क्लियर है आपको ये? ओके, नेक्स्ट वाला है मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी। इसे हम जाई से डिनोट करते हैं, ठीक है, जाई से डिनोट करते हैं इस तरह से, और इस तरह से ये साइन बनता है इसका, ठीक है, मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी। अब देखो इसको डिफाइन करने से पहले देखो क्या है, I is directly proportional to H, मैंने अभी कहा, ठीक है। देखो जितनी एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड होगी, magnetising field intensity होगी, उतनी ही ज्यादा क्या होगी, intensity of magnetisation, ठीक है, वो क्लियर हो रहा है। जितनी आप बाहर से स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड लगाओगे उतनी ही ज्यादा क्या होगी, आई की वैल्यू, ठीक है। तो हम राइट डाउन कर सकते हैं यहाँ पे I is directly proportional to H, ठीक है। देखो सब चीजें एक दूसरे के साथ कनेक्टेड हैं, तो I equal to proportionality sign हटेगा तो हमने यहाँ पे जाई इंट्रोड्यूस कर दिया, जाई एच, इसे हम कहते हैं जाई को, xi is called magnetic susceptibility. अभी आपको यही याद रखना है, जाई क्या होता है, मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी। तो जाई की वैल्यू किसके बराबर आ जाएगी, I divided by H के बराबर। कैसे डिफाइन करेंगे, magnetic susceptibility is the ratio of, sorry, it is defined as the ratio of intensity of magnetization I to the magnetizing field intensity H. Clear है, है ना। ये इसकी इसको अगर इसकी डिफाइन करना है इसको तो हम इस तरह से डिफाइन करेंगे। ये भी आपको हमेशा याद रखना है। मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी क्या होता है, हमने कहा I is directly proportional to H, जितनी हम एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड लगा रहे हैं उतनी ही क्या होगी, intensity of magnetisation होगी, ठीक है। और यहां से हमने मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी फाइंड आउट कर ली। अब देखो जो मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी है ये रेशियो है दो ऐसी क्वांटिटीज का जिनका क्या है, देखो है तो ये मैग्नेटिक फील्ड ही, ठीक है, तो दोनों का क्या है, यूनिट सेम है इनके, एम्पेयर पर मीटर, तो दोनों के क्या होंगे, यूनिट कैंसिल आउट, तो जो आपके पास मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी है उसके कोई यूनिट्स नहीं होते हैं। क्लियर है, क्योंकि दोनों के यूनिट्स क्या है, सेम है, कैंसिल आउट हो गए। यहां तक आपको क्लियर हो गया। अब देखो अब हम यहाँ पे राइट डाउन, अब इसी को ही हमें अगर राइट डाउन करना है, जैसे हमने जो बी नेट निकाला था, बी नेट देखो ये वाला है ना, ये बी नेट किसके बराबर था, mu naught H plus I के बराबर, ठीक है। अब यहाँ पे हम राइट डाउन कर सकते हैं mu naught H plus I की वैल्यू आप यहाँ से देख लो, यहाँ से क्या निकली आई की value, magnetic susceptibility into H, तो हम यहाँ पे राइट डाउन कर सकते हैं, ये जाई एच के बराबर आ गया, ये आई, आई को हम राइट डाउन कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पे देखो म्यू नॉट एच को हम कॉमन ले लेंगे, एच को अगर हमने कॉमन ले लिया, आपको विजिबल है, mu naught one plus xi बाहर एच आ जाएगा, तो बी नेट को हम इस तरह से भी राइट डाउन कर सकते हैं, क्लियर है? देखो हम स्टेप वाइज कर रहे हैं, हमने पहले ये वाली चीज फाइंड आउट करी, फिर हमने कहा आई किसके बराबर हो सकता है, जाई एम के बराबर, तो आई की वैल्यू राइट डाउन कर ली, तो बी नेट की वैल्यू किसके बराबर आ गई, इसके बराबर। क्लियर है? ओके, अब देखो हम एक और रिलेशन फाइंड आउट करेंगे, यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। अब देखो if there is no material, अगर मान लो ये मटेरियल प्लेस ही नहीं किया हुआ है यहाँ पे, है ही नहीं ये वाला प्लेस यहाँ पे, अगर ये है ही नहीं यहाँ पे तो आई की वैल्यू क्या होगी उस केस में, जीरो, because I तो यही था ना कि इसके अंदर कितने मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट्स हैं पर यूनिट वॉल्यूम। जब ये मटेरियल ही नहीं रहेगा तो आई की वैल्यू क्या हो जाएगी, zero. If there is no material तो आई की वैल्यू, वैक्यूम की बात कर रहे हैं तो आई की वैल्यू जीरो होगी, ठीक है। उस केस में बी नेट की जगह हम बी नॉट राइट डाउन कर सकते हैं, because हम वैक्यूम की बात कर रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम बी नॉट राइट डाउन कर लें तो equal to mu naught H, I की वैल्यू क्या हो जाएगी उस केस में, जीरो, तो बी नॉट किसके बराबर आ जाएगा, mu naught into H. Clear है? तो बी नॉट किसके बराबर आ गया, म्यू नॉट इंटू एच। ये हम कब की बात कर रहे हैं, जब अंदर हमने कोई मटेरियल प्लेस ही नहीं किया हुआ है, मीडियम प्लेस ही नहीं किया हुआ है, वैक्यूम है वहां पे। क्लियर है? Okay, if there is a material, अगर मान लो वहां पे मटेरियल है तो हम बी नेट को क्या, क्या राइट डाउन कर सकते हैं, बी एम, मटेरियल की जो नेट मैग्नेटिक फील्ड है, ठीक है। बी एम इक्वल टू किसके बराबर होगा, अब हम आई की, आई एग्जिस्ट कर रहा है तो हम ये वाला फॉर्मूला यूज करेंगे। यहाँ तो आई जीरो ही हो गया था तो हमने यहीं पे आई की वैल्यू जीरो कर दी, ठीक है। अब देखो यहाँ पे mu naught one plus chi M, one plus chi M into H, ये वाली चीज है, यही हमने यहाँ पे राइट डाउन किया है, देखो, ठीक है। बी एम इक्वल टू किसके बराबर आ गया, mu naught one plus chi H के बराबर, जब उसमें मटेरियल प्लेस करेंगे हम, ठीक है। अब देखो जब वैक्यूम था तो बी नॉट की वैल्यू थी म्यू नॉट इंटू एच। अब हम जब हमने मटेरियल प्लेस कर दिया तो बी एम की वैल्यू आ जाएगी, हम इसे राइट डाउन कर लें मीडियम, मान लो हम यहाँ पे राइट डाउन कर रहे हैं, इस फॉर्म में लिखना चाह रहे हैं, तो यहाँ पे क्या हो गया, म्यू एम इंटू एच, हम राइट डाउन कर सकते हैं ऐसे, क्योंकि हम मटेरियल की बात कर रहे हैं। अब देखो यहाँ से अगर हम कंपेयर करें तो म्यू एम, इस पूरे को हमने क्या राइट डाउन किया, म्यू एम के बराबर, तो म्यू एम की वैल्यू क्या आ गई, mu naught one plus chi. बहुत जगह ये रिलेशन भी यूज होता है, तो आपको ये भी याद रखना है। देखो हमने इसलिए साथ साथ में मीन्स बैक वाली चीजों को ही यूज कर करके हम स्टेप वाइज कर रहे हैं, बुक में एकदम से राइट डाउन कर लिया होता है तो अंडरस्टैंड करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। क्लियर है? तो यहाँ पे म्यू एम की वैल्यू क्या आ जाएगी, mu naught one plus chi. देखो तभी हमने यहाँ म्यू एम ऐसे राइट डाउन किया। क्लियर हुआ आपको ये? अब देखो एक चीज यहां से भी क्लियर हो रही है, जो जब आप मटेरियल प्लेस कर लोगे, देखो अभी यहाँ पे ये एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड थी, ठीक है, जब आपने मटेरियल प्लेस कर लिया तो क्या होगा, ये सारे एटॉमिक जो भी आपके पास डायपोल्स हैं वो एक डायरेक्शन में अलाइन होंगे और वो भी क्या करेंगे, नेट मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करना शुरू करेंगे, ठीक है। तो क्या हो जाएगी, जो आपके पास पूरी मैग्नेटिक फील्ड है उसकी वैल्यू इंक्रीज हो जाएगी। आप समझ रहे हो ना, वैल्यू क्या हो जाएगी मैग्नेटिक फील्ड की, इंक्रीज। अगर यहाँ कोई मीडियम ही नहीं है तो फिर जो मैग्नेटिक फील्ड है उसकी वैल्यू कौन सी रहेगी, जो आपने एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई की है वही वैल्यू रहेगी उसकी। पर जब हम कोई मटेरियल इसके अंदर इंट्रोड्यूस कर लेंगे मैग्नेटिक फील्ड के अंदर, तो क्या होगा, उस, उसके अंदर भी बहुत सारे डायपोल्स हैं, वो भी क्या करेंगे, एक डायरेक्शन में अलाइन होंगे और वो भी मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेंगे, नेट मैग्नेटिक फील्ड एक डायरेक्शन में, तो वो इसमें ऐड हो जाएगी और उसकी वैल्यू क्या होगी, ज़्यादा होगी। मीन्स जब भी हम मटेरियल इंट्रोड्यूस कर रहे हैं तो मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू क्या हो रही है, इंक्रीज। क्लियर है? ये वाली बात देखो आप यहाँ से भी अंडरस्टैंड कर सकते हो, क्योंकि बी नॉट की वैल्यू क्या है, म्यू नॉट इंटू एच, और बी एम की वैल्यू क्या है, ये कौन सी है, देखो ये है जब हमने कोई मटेरियल प्लेस नहीं किया हुआ है तो जो नेट मैग्नेटिक फील्ड है वो ये वाली है। जब हमने मटेरियल उसमें प्लेस कर दिया तो बी एम की value mu naught into H है, सेम है ये देखो। अब देखो म्यू एम क्या किसके बराबर है, mu naught plus, mu naught one plus xi, means इस वाले में हमने कुछ ना कुछ कोई क्वांटिटी ऐड करी है, तो म्यू एम की वैल्यू क्या है, mu naught one plus xi, means यहाँ पर क्या हो रहा है, कोई ना कोई चीज ऐड हो रही है म्यू नॉट में, तो it means B M की वैल्यू क्या होगी, ज्यादा होगी। यहाँ से भी क्लियर हो रहा है, बी नॉट के कंपेरिजन में बी एम की वैल्यू क्या होगी, ज्यादा, because ये क्वांटिटी क्या है, ज्यादा है, क्योंकि इसमें कुछ ना कुछ ऐड हो रहा है। क्लियर है? ओके, ये रिलेशन भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है relative permeability, जिसे हम म्यू आर से डिनोट करते हैं, ठीक है। It is defined as it is defined as the ratio of the permeability of the medium to the permeability of free space. Mu R से डिनोट करते हैं मीडियम की परमिएबिलिटी कितनी है और वैक्यूम की कितनी है, इनका रेशियो। अब देखो mu M divided by mu naught, अब म्यू एम की वैल्यू आप यहां से राइट डाउन कर लोगे, म्यू एम ये देखो, ठीक है, म्यू एम यहां से क्या आ जाएगा, B M divided by H, B M divided by H, और म्यू नॉट की वैल्यू क्या होगी, बी नॉट बाय एच, ये ऊपर चला जाएगा, एच से एच कैंसिल, तो relative permeability को हम राइट डाउन कर सकते हैं B M divided by B naught. Clear हो गया यहाँ पे, ये relative permeability हो गया। अब देखो इसी चीज को अगर आपने ससेप्टिबिलिटी की फॉर्म में राइट डाउन करना है तो म्यू आर इक्वल टू किसके बराबर बोला हमने, relative permeability, मीडियम की परमिएबिलिटी डिवाइडेड बाय वैक्यूम की परमिएबिलिटी, ठीक है, जब, जब उसमें कोई मटेरियल हमने प्लेस नहीं किया हुआ है। तो अब हमें पता है जो म्यू एम है वो किसके बराबर होता है, mu naught one plus xi, ये वाली चीज म्यू एम इक्वल टू किसके बराबर होता है, mu naught one plus xi, हम राइट डाउन कर सकते हैं, ठीक है। तो हमने ये वाली चीज यहाँ राइट डाउन कर ली, mu naught one plus xi divided by mu naught, mu naught से म्यू, म्यू नॉट कैंसिल, जो relative permeability हो गया वो किसके बराबर आ गया, वन प्लस जाई।
देखो ये एक रिलेशन भी बन गया किस किस के बीच में, relative permeability और magnetic susceptibility के बीच में, उनके बीच में ये रिलेशन भी बन गया, ठीक है। इन दोनों के बीच में ये वाला रिलेशन भी आपको हमेशा याद रखना है। क्लियर हो गया। देखो आज हमने कुछ कुछ जो आपके पास इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं जो Magnetism में यूज्ड होती हैं उसके बारे में डिस्कस किया। आपके लिए थोड़ा सा न्यू टॉपिक है, आप अच्छे से, अ, इसे स्टेप वाइज अंडरस्टैंड करें। Okay, thank you.